ये देखिए जी, क्या शानदार साग बन के तैयार हुआ है। तो आप भी आइए और इस साग का मज़ा लीजिए भाई। <laughs> टेस्ट करके बताओ कैसा है। और ये भाई देसी घी में तड़का लगाया है और राई का। और ये देखिए साग हो और मक्खन ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। <laughs> साग और मक्खन और साथ में मक्की की रोटी बनेगी भाई अभी। तो आप भी आ जाओ, फिर मत कहना कि हमें बुलाया नहीं। आप भी आओ और खाओ सरसों का साग, मक्की की रोटी। तो भाई वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
साग में जो ये अदरक के लच्छे हैं ना, ये साग के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार खा के ज़रूर देखना इस तरह से ये अदरक लच्छे वाला साग में।
अच्छे से साफ़ करो सीख को भाई, पूरा सरफ साबुन लगा के अच्छे से। हाँ हाँ कर रही हूँ, चिंता ना करो, अच्छे से ही साफ़ करेंगे। तो भाई हेलो, नमस्ते, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। तो भाई देखिए मैंने सीख अच्छे से साफ़ करवा दी है परविंदर से। <laughs> तो भाई सीख साफ़ हो गई थी तो फिर इन तीनों भाई बहनों को ना हमने डबो दिया इस पानी में। पानी रोक लिया था भाई, तो जहाँ से पानी लीक होना था वहाँ पे हमने लगा ली एक कटोरी ताकि ये पानी नीचे ना जाए। तो ये देखिए पानी इसमें अच्छे से रुक गया है और अब इन बहन भाइयों को ना अच्छे से मसल मसल के धो देंगे। ये भाई बहन कौन है अभी? देखो भाई बहन तो यही है, सरसों, पालक और बथुआ इनका भाई है ना। तो इनको अच्छे से धो दिया है भाई, क्योंकि सरसों तो भाई ताज़ी थी, उसका तो इतना मतलब कोई चक्कर नहीं था, साफ़ थी, मतलब धोनी तो पड़ती है, साफ़ तो थी। जो जैसे पालक और बथुआ बाज़ार से आया ना तो फिर आपको पता ही है बाज़ार वाला तो अच्छे से धोना पड़ता है भाई मसल मसल के। तो भाई हमने उसे अच्छे से धो दिया है ताकि उसमें कोई भी कुछ भी ना बचे गंद। तो बस धो के ना इसको अच्छे से मैंने पूरा मतलब तसल्ली से धो दिया है और फिर चुन्नी में ना बांध के रख दिया ताकि उसमें से पानी निकल जाए, क्योंकि पानी निकलेगा तभी अच्छे से साग की कटिंग होएगी। और साग इससे काटेंगे और जब तक पानी निकलता है ना उसमें से साग में से, तो हम इसकी धार को कर लेते हैं भाई तेज। तो मैंने एक ये पुराना कप ले लिया था और इससे ना फिर इसको ये देखिए रगड़ दिया था, तो ये इससे ना अच्छे से मतलब चलने लायक हो गया। चल तो ये पहले भी रहा था, तो मैंने सोचा थोड़ा सा और तेज़ कर ले कि फटाफट से साग कट जाए बिना ब्रेक के। तो भाई मैंने पुराना कप लिया था, तो आप भी अगर ऐसा करोगे तो पुराने कप से करना, ताकि अगर जो <laughs> कप टूट भी जाता है ना तो दुख ना हो।
तो इसलिए पुराने कप से आप भी ऐसे करके देखना कि साग फिर कैसे फटाफट कटेगा। भाई सही मायने में तो साग ऐसे ही बनता है भाई, सदियों से ऐसे बनता आ रहा है। तो आजकल तो क्या करते हैं भाई, कुकर में डाला <laughs> और सीटी लगवा दी और फिर ब्लेंडर से उसको मथ लिया, पीस लिया, या फिर मिक्सी में कर लेते हैं भाई। पर जो मतलब सदियों से बनता आ रहा है ना साग, उसका टेस्ट ही अलग होता है। मतलब कुकर से और ब्लेंडर से वो टेस्ट नहीं आता भाई साग का, जो ऐसे खुले बर्तन में पकेगा कम से कम दो ढाई घंटे और दंतड़े से होएगी कटिंग और फिर साग गोने से उसको घोटा जाएगा। <laughs> तब बनेगा जाके भाई साग। तो भाई एक बारी का मैंने काट दिया है तो एक बारी का और कटेगा, क्योंकि फिर साग बनाइए तो है नहीं कि मतलब थोड़ा सा एक बारी का मतलब ठीक ठाक ही बनाना पड़ता है अगर साग बनाए तो। ऐसे नहीं है कि जैसे आलू मेथी बना लिया, ऐसे नहीं, साग को ठीक ठाक मात्रा में ही लेना पड़ता है भाई, क्योंकि इतनी देर तक बरान भी हो तो फिर यही है कि ठीक ठाक सा साग ले लें भाई। जी ये देखिए अब हम ले आए थे ये दूसरी वाली पिटारी भी चक के, है ना, तो इसकी भी कटिंग करने में लगी हूँ। और ईशांत ना यहीं घूम रहा है मेरे आसपास, मेरे छोटे मोटे से जो काम है वो मेरे साथ मेरी हेल्प करवा रहा है। और अभी बैठ के ना ये नमकीन खाने लगा था और कहता मम्मी लो आप भी टेस्ट देख लो, और इसने मेरे मुंह में भी डाल दी भाई। <laughs> तो फिर मैं तो इसको बोल रही थी भाई जा तू यहाँ से जा, ठंड हो रखी है भाई, और मौसम आप लोगों को पता ही है ख़राब हो रखा है, बरसात आ रखी है और ठंड आज ज़ोरों शोरों से है। तो ठंड में ये साग वाला काम मेरे पास छिड़ गया भाई। और ये आज दिन शनिवार है भाई, तो ईशांत ने बचा दी थी नमकीन, कहता मम्मी अब इसे आप खाओ, मैं तो और खाऊंगा नहीं। तो मैं भी <laughs> बच्चों की तरह लगी थी भाई कटोरी में खाने ईशांत की ये नमकीन। तो ये देखिए भाई साग में पूरी तरह से उबाले आ गए हैं। और ये साग ना लगभग लगभग ढाई, मैं ढाई घंटे तक इसको बनाऊंगी। और ये ईशांत ने डाल दिया भाई इसमें नमक। और इधर मैं प्याज काटने लगी हूँ और थोड़ा सा लहसुन छील लेंगे और अदरक।
तो मैं अभी साथ के साथ डाल दूँगी भाई इसमें मिर्चें, प्याज, लहसुन, अदरक, क्योंकि फिर ये पक जाएगा। अगर चूल्हे पे बनाते हैं भाई उसमें तो ये धीमी धीमी जब जैसे इसको घोटते हैं ना तब पकता रहता है। गैस पे इसको अगर बाद में रखे ना मथने के बाद तो ये लग जाता है। तो फिर मैंने यही सोचा कि अभी साथ के साथ इसमें मैंने नमक, नहीं नमक तो डाल ही दिया था, मिर्च, प्याज, अदरक और लहसुन डाल दिया था भाई। तो बन गया था साग भाई। और फिर इसको भाई मथने की बारी आ गई है। और मैं बोल रही थी शांत को, शांत बेटा चाय बना लो। <laughs> तो काफ़ी टाइम लग गया भाई साग बनाने में। साग बस गैस पे रख के भाई फिर अपने और जो काम थे वो काम कर लिए हैं, क्योंकि इसमें लगना था बहुत टाइम। तो बस अब इसको मथने लगी हूँ मैं। ये मैंने थोड़ा गेहूँ का और थोड़ा मक्की का आटा लिया है। और इसमें भी मैंने मतलब आटा भी ऐसे नहीं डाला जैसे कहीं तो भाई पानी में घोल के घोल सा बना के फिर डाल देते हैं, मैंने ऐसा नहीं किया। और ना ही इसमें से कोई पानी उतारा है भाई, जैसे ये पानी उतार देते हैं आधे तो भाई पानी नहीं उतारेंगे। और ऐसे ही मथना शुरू हो गई थी। ये काम बहुत मुश्किल होता है भाई, मेहनत तो है पर हम जितनी मेहनत करते हैं ना फिर उतना ही अच्छा ये हमारा साग बन जाता है भाई। तो <clears throat> मैं <laughs> मेहनत का फल मीठा होता है, <laughs> मेहनत का फल मीठा होता है। <laughs> तो ईशांत फिर से चला गया अपने स्टडी रूम में, तो उसने कह दिया मम्मा थोड़ी देर में बनाएंगे चाय, जब तक पापा आ जाएंगे इसके ईशांत के। चल मैं क्या भाई ठीक है, <laughs> जब तक तो मैं भी फ्री हो जाऊंगी फिर मैं खुद ही चाय बना लूँगी। तो बस जी इसमें अब ज़्यादा कोई काम नहीं है, सिर्फ अब इसमें तड़का लगाना रह जाएगा इसको मथ के ना, तड़का वही है लहसुन का प्याज का तड़का लग जाएगा भाई इसमें अदरक का। और सरसों के तेल में लगा सकते हो, देसी घी में लगा सकते हो। तो ये साग मथते मथते ईशांत के पापा भी आ गए थे और चाय ईशांत के पापा बनाने लगे हैं अब। ईशांत ने कर लिया अपना डोर बंद। ईशांत बचता फिर ईशांत ना बचता हुआ ना घूम रहा था कि मैं चाय ना बनाऊं, और उसका वो काम हो गया। <laughs> ईशांत के पापा आ गए हैं, ईशांत के पापा अब चाय बना रहे हैं।
क्योंकि भाई मेरी भी बाजू दुखने लगी थी साग मथ मथ के, ये घोट घोट के। तो इसमें तड़का भाई हींग का और राई का तड़का लगता है, मतलब इसमें जीरा नहीं डालेंगे और कुछ नहीं डालेंगे। जब जैसे तड़का लगाएंगे हम इसमें राई और हींग का तड़का लगाएंगे, प्याज लहसुन, लहसुन नहीं अदरक। तो जी मथा गया था हमारा साग।
सब्सक्राइब कर लीजिए भाई चैनल को। तो बाय, कल मिलते हैं आप सभी को।